हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो जराहट के हिंदी में आप सभी का एक बार फिर से इस वाकत है दोस्तो सुभा उठकर किसी को भी नहीं देखनी चाहिए ये पांच चीज़े नहीं तो दिन बेकार हो जाता है आई ये जानते हैं सी कौन से चीज़े होती है जिनें सुभा उठकर व्यक्ति को नहीं देखना चाहिए नहीं तो मुस्किले आ जाती है दोस्तों अगर दिन की शुरुआत अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा भी दिता है लेकिन कुछ गलत दिख जाये तो पूरा दिन खराब हो जाता है कई बार जब कभी कुछ काम खराब हो जाये तो यह भी कहते हैं आपने जरू शुना होगा कि सुभा किसका चेहरा देखकर उठे थे। आईए जानते हैं सुभा उठकर किन चीजों को देखने पर हमें भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। दोस्तों, सास्त्रों में कहा गया है कि कुछ लोगों को सुभा उठते ही अपने चेहरे को आईने में देखने की आदत होती है। चूजन बढ़ता चला जाता है तीसरी चीज है सुभा सुभा अगर आप किसी कुट्टे को घर के बाहर लड़ाई करते हुए देखते हैं तो इस ये भी बेहत अशुम माना जाता है आप कभी भी अपने घर के सामने कुट्टे को ना लड़ाई करते हुए देखें ना ही उन् अगली चीज़ है सुपह तेल लगे हुए बरतं देखने से आपका पूरा दिन खराब हो सकता इसे संबाव होतो में रात के समें ही गंदे पड़े बरतनों को दोंकर रख दें सुबह उटकर गंदे बरतन या तेल लगए गए बरतनों को नहीं देखना चाहिए अगली चीज है सुबह सुबह ऐसी तस्वीरे देखें जिससे आपका मन सकरात्मक प्रभाव से बहर जाए जैसे की नारियल, शंक, मूर, हंस या फिर फूल आदी की तस्वीरे ये बहर शुब होती है और हमारे शरीर में शाकरात्मक प्रभाव डालती है अगली चीज है बिस्तर से उटने के बाद सबसे पहले अपने हाथों को देखना चाहिए और अपने इश्ट देव का ध्यान करें ऐसा करना बहर अच्छा माना जाता है तो दोस्तो ये कुछ ऐसी चीजे थी जिने सुबह उटकर नहीं देखनी चाहिए और कौन-कौन सी चीजे सुबह उटकर देखनी चाहिए वह भी हमने आपको बताई है यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको अधिक सधिक लाइक और शियर करना ना भूले और इसी परकार की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करना बरकूल मुफ्त है धन्यवाद